आपने मर्दानी के कई किस्से सुने होंगे और इसे फिल्मों में कई मर्दानियों की झलकियां देखी भी होंगी। साहस और हिम्मत की ऐसी ही मिसाल पेश करने वाली एक माँ ऐसी है जो अपनी बेटियों को पढ़ाने के लिए सड़क पर rickshaw दौड़ाती है। हम बात कर रहे हैं दिल्ली से सटे गाजियाबाद के भौपुरा में रहने वाली तीस साल की अन्नू शर्मा की, जो कि जीवन के उस दौर में भी हिम्मत नहीं हारी जब पति ने उनका साथ छोड़ा। जी हाँ, दो हज़ार चौदह में अन्नू के पति की कैंसर से लड़ते हुए मौत हो गई और उस समय अन्नू के पास सिर्फ पति के रिक्शे के अलावा कुछ नहीं बचा था। ऐसे में अन्नू ने अपनी बेटियों को पालने के लिए rickshaw चलाना शुरू कर दिया और लोगों की कठोर शब्द सुनने के बाद भी ये काम जारी रखा। आज अन्नू सुबह छह बजे से rickshaw चलाना शुरू करती हैं और इस पर ही बेटियों को भी स्कूल छोड़ती हैं। यही नहीं, घर संभालने के साथ साथ रात तक वह rickshaw खींचती हैं। पति की मौत के बाद अन्नू के पास कुछ नहीं बचा था, सारा पैसा इलाज में जा चुका था। उनके पास सिर्फ था तो पति का rickshaw. अन्नू ने बताया कि उनके दिमाग में ये जरा भी सोच नहीं थी कि rickshaw चलाने का काम पुरुषों का है। उनके पति उनका साथ छोड़कर गए तो उन्होंने rickshaw का साथ लिया और फिर सड़कों पर उतर गई। rickshaw को संभालने में थोड़ा समय जरूर लगा, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और आज उन्हें राजेंद्र नगर में rickshaw चलाते हुए दो साल हो चुके हैं और वे एक एक गली को भी काफी बेहतर तरीके से जान चुकी हैं। बेटियों को कई घरों में बोझ समझा जाता है, लेकिन अन्नू के लिए उनकी बेटियां उनकी हिम्मत हैं और इन्हें देखकर ही वह काम कर रही हैं। अन्नू की दो बेटियां हैं, एक पाँच साल की रिंकी और दूसरी बेटी नौ साल की रोशनी। दोनों बेटियां क्लास एक और क्लास चार में पढ़ती हैं। पिता की मृत्यु के बाद पैसा न होने के कारण स्कूल छोड़ना पड़ा था, लेकिन अन्नू के दिन रात मेहनत कर इन्हें फिर से स्कूल में एडमिशन करवाया और इन्हें शाम को एक घंटे घर पर आकर पढ़ती भी हैं। शाम के समय बेटियों को रिक्शे में झुलाती भी हैं, जिससे वे अकेली ना रहें। अन्नू बताती है कि उनके पति का एक ही सपना था जो था बेटियों को डॉक्टर बना सके। इसके लिए अन्नू रात में भी काम करती है जिससे अच्छे पैसा कमा सके। अन्नू बताती है कि वह रात में हॉस्पिटल के बाहर rickshaw चलाती है, जिससे एक दिन में वह कभी तीन सौ रुपए कमा लेती हैं, लेकिन कई बार कुछ असामाजिक तत्वों के कारण उनकी पचास रुपए की कमाई भी नहीं हो पाती है। लेकिन ऐसे में वे हार नहीं मानती हैं और अगले दिन दोगुनी हिम्मत से काम करती हैं। अन्नू ने बताया कि कई बार लोग उन्हें उल्टा भी बोलते हैं और पुरुषों का काम करने के लिए कई बातें भी सुनाते हैं। हाल ही में कुछ पुरुषों ने सड़क पर उनका rickshaw भी पलट दिया था और दोबारा rickshaw न चलाने की भी हिदायत दी, लेकिन वे इसे हार नहीं मानी। उन्होंने बताया कि कुछ ऐसी महिलाएं भी हैं जो उनकी इस हिम्मत और मर्दानी जज्बे के लिए उन्हें प्रोत्साहित करती हैं। उन्हें काफी अच्छा लगता है कि वे अपने पति के काम को अपनाकर आगे बढ़ रही हैं और उन्हें किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने पड़ रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो Like एवं शेयर जरूर करें।
आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके जरूर बताएं। यदि आपने अब तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और भी नए और दिलचस्प वीडियोस देखने के लिए जल्द ही सब्सक्राइब करें।